वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। न्यूज़ चक्र, खबर की गहराइयों को टटोलता। तो बकौल राहुल गांधी, जब उन पर निजी हमले होते हैं तो वो भविष्य के लिए उनका मार्गदर्शन करते हैं, उनके लिए गुरु साबित होते हैं, यानी कि ये करो वो मत करो। राहुल गांधी ने जब से Bharat Jodo Yatra शुरू की है, भारतीय जनता पार्टी और उनका प्रचार तंत्र उन पर निजी हमले तेज कर रहा है। और आज राहुल गांधी का यह दर्द एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सामने छलका। राहुल गांधी की कई और बातें सामने उभर कर आई, मगर यह ना भूलें कि आज सोमवार है और कोई मामूली सोमवार नहीं है, आज सियासत का सुपर सोमवार है। और वो इसलिए क्योंकि गुजरात के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी रैली कर रहे हैं, अरविंद केजरीवाल भी रैली कर रहे हैं और प्रधानमंत्री के सेकंड इन कमांड यानी कि गृह मंत्री अमित शाह भी अपना दमखम दिखा रहे हैं। एक ऐसे चुनावों में जहाँ देश के तीन दिग्गज यानी अरविंद केजरीवाल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह गुजरात में अपनी पूरी ताकत झोंक रहे हैं, राहुल गांधी क्या कर रहे हैं? वो Bharat Jodo Yatra निकाल रहे हैं। कुछ लोग इसके आदर्शवाद से सहमत नहीं हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं, खासकर राहुल गांधी के आलोचक, कि आखिर राहुल गांधी को क्या जरूरत है Bharat Jodo Yatra निकालने की, एक ऐसे देश में जो बटकर रहना चाहता है, एक ऐसा देश जिसे पूरी तरह से प्राइम टाइम न्यूज डिबेट्स में जिस तरह के जहर का प्रचार प्रसार होता है, वो देश उससे पूरी तरह से ब्रेन वॉश हो चुका है। राहुल गांधी ऐसे देश में Bharat Jodo Yatra करना चाहते हैं, मगर इस Bharat Jodo Yatra के दौरान उन पर निजी हमले बहुत तेज हो गए हैं। निजी हमले ही नहीं बल्कि साजिशों का दौर शुरू हो गया है। मैं आपके सामने एक मिसाल पेश करना चाहता हूँ। इसी मध्य प्रदेश में राहुल गांधी की जब यात्रा निकल रही होती है तो राज्य के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और भारतीय जनता पार्टी के झूठ तंत्र, अ, अ, आईटी तंत्र का मुखिया अमित मालवीय जो है वो एक आरोप लगाते हैं, वो एक वीडियो सामने लेकर आते हैं और कहते हैं कि राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। अब वो मुद्दा कहां गया कोई नहीं जानता दोस्तों। बात वहाँ नहीं रुकी। जब प्रियंका गांधी शामिल हुई थीं तब भाजपा का प्रवक्ता गौरव भाटिया प्रियंका गांधी के बेटे तक पर हमला बोल रहा था और कह रहा था कि इस तस्वीर में देखिए कांग्रेस का भावी अध्यक्ष है, यानी कि भाजपा जो है वो साजिशों के तहत इस तरह की बातें करती है और फिर निजी हमले भी करती है। और यह ना भूलें, जब प्रियंका गांधी वाड्रा इस यात्रा में शामिल नहीं हुई थी तब देश के सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने क्या कहा था? अनुराग ठाकुर ने कहा था कि प्रियंका गांधी का ना जाना इस बात का प्रमाण है कि भाई और बहन के रिश्ते खराब हो चुके हैं, यानी कि एकता कपूर के सीरियल से पूरी तरह से प्रेरित होकर अनुराग ठाकुर जो है यह बयान दे रहे थे। आज राहुल गांधी से सवाल पूछा गया कि जब आप पर निजी हमले होते हैं तो इसका आप पर क्या असर पड़ता है। क्या कहा राहुल गांधी ने, आप खुद सुनिए।
बीजेपी की प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता देता हूं। प्रॉब्लम यह है, और इस यात्रा ने इसको मैं कह सकता हूं छोटी तरीके से दिखाया है, बड़ी तरीके से नहीं दिखाया, छोटी तरीके से दिखाया, क्योंकि मैं अभी मैंने शुरुआत की है। बीजेपी का प्रॉब्लम है कि उन्होंने हजारों करोड़ रुपए मेरी इमेज को खराब करने में लगा दिए हैं और मेरी एक यहां पे उन्होंने इमेज बना दी है। अब लोग सोचते हैं कि ये मेरे लिए नुकसानदायक है, मगर एक्चुअली ये मेरे लिए फायदेमंद है। क्यों? क्योंकि सच्चाई मेरे हाथ में है और सच्चाई को छुपाया नहीं जा सकता है। तो जितना पैसा ये मेरी इमेज को खराब करने में डालेंगे, उतनी शक्ति वो मुझे दे रहे हैं, उतना मनूवरिंग रूम वो मुझे दे रहे हैं। आप देखना, क्योंकि सच्चाई को छुपाया नहीं जा सकता, दबाया नहीं जा सकता है। और जहां तक जहां तक पर्सनल अटैक्स की बात है, पर्सनल अटैक्स इसलिए आते हैं क्योंकि व्यक्ति राजनीतिक पोजीशन लेता है। अगर आप बड़ी शक्तियों से लड़ोगे तो पर्सनल अटैक आएगा। अगर आप किसी शक्ति से लड़ नहीं रहे हो, अगर आप ऐसी फ्लोट कर रहे हो, तो पर्सनल अटैक नहीं आएगा। तो मैं जानता हूं जब मेरे पर पर्सनल अटैक आता है तो मैं सही काम कर रहा हूं, मैं सही डायरेक्शन पे चल रहा हूं। तो एक तरह एक तरीके से ये जो पर्सनल अटैक होती है, ये जो पैसा बीजेपी मेरे इमेज को खराब करने में डालती है, ये एक प्रकार से मेरा गुरु है। ये मुझे सिखाता है कि भैया इधर जाना है, इधर नहीं जाना, उधर जाना है। क्योंकि लड़ाई क्या है? लड़ाई जो आपके सामने खड़ा है, लड़ाई उसकी सोच को गहराई से समझने का की है, ठीक है। और मैं आस्ते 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 आरएसएस और बीजेपी की सोच को बहुत गहराई से समझ लगा हूं। तो लड़ाई में मैं आगे बढ़ रहा हूं, और अगर आगे बढ़ रहा हूं तो सब कुछ ठीक है।
कई लोग इस जवाब को बहुत ही आइडियलिस्टिक बता सकते हैं, बहुत ही आदर्शवादी बता सकते हैं। जाहिर सी बात है, यह फैसला जनता को करना है कि एक तरफ एक ऐसा मॉडल है उसके सामने जो हर कीमत पर चुनाव जीतना चाहता है। जैसे मैंने कहा ना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हर रोज चुनावी रैली करने की जरूरत नहीं है, मगर वो हर रोज चुनावी रैली करते हैं। यहां तक कि जब गुजरात में मोरबी पुल हादसा होता है तो तीन दिन बाद रा, राजकीय शोक की घोषणा होती है। प्रधानमंत्री खुद पौने दो दिन बाद वहां पहुंचते हैं, उन्हें तुरंत जाना चाहिए था। क्यों? क्योंकि उस पौने दो दिन में गुजरात के अंदर तीन चुनावी सभाएं थीं और राजस्थान के अंदर भी एक चुनावी सभा थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन चुनावी सभाओं की कुर्बानी नहीं दी, उन्होंने उसमें शिरकत की और बाद में मोरबी के पास गए। बाद में उन्होंने मोरबी के दर्द को सुना अनसुना किया। राहुल गांधी का मुकाबला ऐसी शख्सियत के साथ है, राहुल गांधी का मुकाबला ऐसे तंत्र के साथ है। और यही वजह है कि राहुल गांधी इस बात को बखूबी जानते हैं कि उनका मुकाबला कितना कठिन हुआ जा रहा है। कल उन्होंने एक सभा को संबोधित किया दोस्तों, और उन्होंने कहा कि जो मीडिया आपके सामने है वो आपके मुद्दों को कभी नहीं उठाएगा, वो किसानों, गरीबों, दलितों, कुचलों के मुद्दे नहीं उठाएगा। उसकी प्राथमिकता साफ है। विराट कोहली ने कब चौका मारा, ऐश्वर्या राय ने क्या कपड़े पहने, शाहरुख खान ने क्या बोला। सुनिए राहुल गांधी क्या कह रहे हैं।
मैंने हमारे प्रेस के मित्रों की बात की, इनके सामने हम बात उठाते हैं, इनसे कहते हैं देखो जनता के मुद्दे उठाओ। नहीं, हम कहते हैं भैया जनता के मुद्दे उठाओ, बेरोजगारी की बात करो। हम इनसे कहते हैं बेरोजगारी की बात करो, किसानों की बात करो, मजदूरों की बात करो, और ये कहते हैं देखो देखो ऐश्वर्या राय ने क्या कपड़े पहने हुए हैं। हम कहते हैं भैया किसान भूखा मर रहा है, ये कहते हैं देखो शाहरुख खान ने क्या बोल दिया। हम कहते हैं भैया कर्जा माफी करनी चाहिए, ये कहते हैं देखो क्रिकेट का कैसा अच्छा मैच हुआ, मजेदार, विराट कोहली ने कैसा चौका मारा। तो इनका काम, और इनकी गलती नहीं है, इनका काम जनता का जो ध्यान है उसको हटाने का है।
इनका काम, असली काम जो लोकतंत्र का होता है, जो काम हम लोकसभा विधानसभा में करने की कोशिश करते हैं, उनका असली काम वो है।
मगर आप जानते हैं, असली बात उसके बाद राहुल गांधी ने कही। उन्होंने कहा कि इस मीडिया को साफ तौर पर कहा गया है कि Bharat Jodo Yatra को नहीं दिखाना है, और अगर दिखाना है तो सिर्फ बदनाम करने के लिए। राहुल का यह दर्द भी सामने झलका कि तमाम न्यूज चैनल्स में सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की शक्ल दिखाई जाती है, जो हकीकत है। जी हां, उसे परखने की बिल्कुल जरूरत नहीं, क्योंकि आप इस बात को बखूबी जानते हैं, आप जो दर्शक हैं इस बात को बखूबी जानते हैं कि कितना टाइम राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra को दिया जाता है और कितना समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गुणगान करने के लिए किया जाता है। सुनिए राहुल ने क्या कहा।
अब आप ये मत समझिए कि मैं इनकी बुराई कर रहा हूं, ये, ये बेचारों की कोई गलती नहीं है, कोई गलती नहीं है। इनके यहां पे पीछे लगाम बाँध रखी है इनको, ये देखो ये मुस्कुरा रहे हैं, इनको बताया जाता है कि भैया देखो Bharat Jodo Yatra चली है, इसके बारे में कुछ बोलना नहीं, गलती से भी मत बोल देना। मगर इनकी गलती नहीं है क्योंकि कंट्रोलर इनके हाथ में नहीं है। जैसे आप रात को आप सोचते हो कि भैया टीवी देखते हो और आप सोचते हो भैया चैनल बदलेंगे, चैनल बदलेंगे, पहले चैनल पे मोदी जी, दूसरे पे मोदी जी, तीसरे पे मोदी जी, चौथे पे मोदी जी, पांचवें पे मोदी जी, छठे पे अमित शाह जी। जहाँ देखो कभी अमित शाह जी, कभी योगी जी, कभी शिवराज चौहान जी, कभी मोदी जी, कभी ऐश्वर्या राय, कभी अजय देवगन। मगर किसान का चेहरा, उसके फटे हुए हाथ आपको टेलीविजन पर नहीं दिखने वाले, मजदूर के आँसू टेलीविजन पे नहीं दिखने वाले।
तो जैसे मैंने कहा ना, राहुल गांधी की चुनौती बेतहाशा मुश्किल है। एक तरफ एक पूरा प्रचार तंत्र जिसका जिक्र उन्होंने कार्यक्रम की शुरुआत में किया, और आपको याद होगा इसी मंच पर मैंने आपको बताया था कि राहुल गांधी की छवि को बर्बाद करने की कोशिश आज या कल से नहीं हो रही है। इसकी नींव साल 2010 में रख दी गई थी और इसके पीछे वो वकील था जो औद्योगिक घरानों का कॉर्पोरेट लॉयर था और बाद में मोदी सरकार में वो एक बहुत बड़े मंत्री भी बने। आज वो हमारे बीच जीवित नहीं है। किस तरह से उन्होंने अपने पसंदीदा संपादकों को सामने बिठाया, किस तरह से उन्हें कुछ औद्योगिक घरानों से एक संदेश मिला हुआ था कि उन्हें राहुल गांधी की छवि को बर्बाद करना है। और उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह यह थी कि उड़ीसा में नियामगिरी प्रकरण सामने उभर कर आता है, जब एक औद्योगिक समूह वहां पर खनिज संपदा को एक्सप्लॉइट करना चाहता है। राहुल गांधी उस वक्त आदिवासियों के साथ खड़े थे, वेदांत गुट के साथ नहीं खड़े थे, वेदांत औद्योगिक समूह के साथ नहीं खड़े थे। और तभी से इस देश के धन्ना सेठ समझ गए थे कि उनके लिए आने वाला वक्त मुश्किल हो सकता है, और तभी इस नींव को रखा गया था। और दूसरी तरफ राहुल गांधी बार-बार जिक्र करते हैं इस देश में काम कर रही इंस्टीट्यूशंस, संस्थाएं, चाहे वो चुनाव आयोग हो, चाहे वो ईडी हो, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे इस देश का मीडिया हो। मैं आपको एक छोटी सी बात दिखाना चाहता हूं, उल्टा प्रधानमंत्री का एक बयान सुनाना चाहता हूं। इस बयान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक समुदाय विशेष को बगैर नाम लिए उन्हें आतंकवाद से जोड़ रहा है, और न सिर्फ यह कह रहे हैं बल्कि वो ये भी कह रहे हैं कि देश का विपक्ष, खासतौर पर कांग्रेस, आतंकवादी समर्थक है। क्या चुनाव आयोग जागा? बिल्कुल भी नहीं। और विडंबना देखिए कि इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, अभी कुछ ही दिनों पहले चुनाव आयोग की पांच जजों की खंडपीठ बैठी थी चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर चर्चा करने के लिए। कुछ ही दिनों में फैसला भी सामने उभर कर आ जाएगा। वो चुनाव आयोग जो चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, चाहे गृह मंत्री अमित शाह, उनके तमाम भड़काऊ बयानों पर खामोश रहता है। सुनिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा क्या, और फिर मैं उसकी चर्चा करता हूं।
कांग्रेस आतंकवाद को भी वोट बैंक की नजर से देखती है, तुष्टीकरण की दृष्टि से देखती है। और सिर्फ कांग्रेस ही नहीं है, अब तो ऐसी भांति भांति के दल पैदा हुए हैं। ये दल भी शॉर्टकट की राजनीति में यकीन करते हैं। उनको तो सत्ता की भूख भी जरा तेज है, वो वोट बैंक की राजनीति करने पर उतारू है, एपीजमेंट तुष्टिकरण के पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड है।
कुछ लोगों को बुरा न लग जाए, अपनी वोट बैंक को दिक्कत न हो जाए, इसलिए भयंकर से भयंकर आतंकी घटना के बावजूद भी ये तुष्टीकरण की राजनीति करने वाले सारे दल, उनके मुंह पे ताला लग जाता है, चुप्पी साध लेते हैं। इतना ही नहीं, जब कोर्ट के अंदर मामले चलते हैं तो पिछले दरवाजे से उन्हीं से मिले हुए लोग आतंकवादियों की पैरवी करने के लिए कोर्ट के दरवाजे तक पहुंच जाते हैं।
तो राहुल गांधी की यही शिकायत है कि तमाम संस्थाएं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने नतमस्तक हैं, तो ऐसे में मुकाबला कैसे होगा? और इसलिए मैं कह रहा हूं कि राहुल गांधी Bharat Jodo Yatra कर तो रहे हैं, मगर इसका क्या परिणाम होगा हम नहीं जानते हैं। यह बहुत ही ज्यादा कठिन मुकाबला है। यह ना भूलें दोस्तों, इस देश में चाहे जितने भी चुनाव हुए, चाहे बिहार के चुनाव, उत्तर प्रदेश के चुनाव, उत्तराखंड के चुनाव और इस वक्त भी गुजरात और हिमाचल के चुनाव, इन तमाम चुनावों में पूरी मशीनरी, पूरी जो ताकत है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है। अब मैं आपको एक खबर देना चाहता हूं जो आपकी स्क्रीन पर, इस खबर को ध्यान से देखिए। आप जानते हैं गुजरात चुनावों में जो सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं, यानी गुप्त चुनावी चंदा, करोड़ों रुपया जो है उसकी उगाही हुई, उनमें से चौरानवे फीसदी भाजपा की जेब में गए। जी हां, यह खबर आपके स्क्रीन पर है दोस्तों, और यह खबर मैं आपको बतलाना चाहता हूं। इस खबर के मुताबिक गुप्त चुनावी चंदे के जरिए कुल एक सौ तिहत्तर करोड़, एक सौ चौहत्तर करोड़ जो हैं उसकी उगाही हुई। इसमें से भाजपा की जेब में गया एक करोड़, उसी तरह से कांग्रेस की जेब में गया 10.5 करोड़ यानी कि 10 करोड़ 50 लाख, और आम आदमी पार्टी की जेब में गया सिर्फ 32 लाख। अब आप मुझे बताइए, 174 करोड़ में से तो एक करोड़ भाजपा की जेब में गया है। जो सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स है उनमें से अधिकतर पैसा गुप्त चुनावी चंदा जो अरुण जेटली लेकर आए थे वो भाजपा की जेब में जा रहा है। तो ऐसे में मुकाबला बराबरी का कैसे हो सकता है? ऐसे में कोई पॉलिटिकल पार्टी जीत की सोच भी कैसे सकती है? और बात यहां नहीं रुकती। आपकी स्क्रीन पर देश के गृह मंत्री अमित शाह, अभी हाल ही में उन्होंने एक बयान दिया था कि 2002 के दंगों में हमने कई लोगों को सबक सिखा दिया। खुलेआम 2002 के नरसंहार, 2002 के दंगों को लेकर एक भड़काऊ बयान।
अमित शाह दे रहे थे कि हमने कुछ लोगों को सबक सिखाया, चुनाव आयोग फिर भी खामोश रहा। तो इस कार्यक्रम का मकसद क्या था? इस कार्यक्रम का मकसद यही था कि एक तरफ जहां विपक्ष पर निजी हमले होते हैं, और जब से राहुल गांधी ने Bharat Jodo Yatra शुरू की है, निजी हमले उन पर शुरू हुए। यह तक कहा गया कि उनकी यात्रा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। इसके अलावा आप देख रहे हैं मीडिया भी उनकी यात्रा को तभी दिखाता है जब कोई विवाद खड़ा करना हो या उसका मजाक उड़ाना हो। और दूसरी तरफ भाजपा का खुला खेल फर्रुखाबादी। मुकाबला बहुत मुश्किल है, मगर अगर राहुल गांधी वाकई कामयाब होते हैं तो आजाद भारत के इतिहास में यह आंदोलन, यह यात्रा ऐतिहासिक बन जाएगी। और मैं आपको बताता हूं क्यों। वो इसलिए कि इससे पहले जितने भी आंदोलन रहे हैं, अन्ना आंदोलन, जेपी आंदोलन, जितने भी आंदोलन रहे हैं, मीडिया ने हमेशा आंदोलनों का पक्ष लिया है, उसका साथ दिया है। मगर पिछले आठ सालों में आप देख रहे होंगे, शाहीन बाग मीडिया ने बदनाम किया, किसानों का आंदोलन मीडिया ने बदनाम किया, राहुल गांधी जो Bharat Jodo Yatra निकाल रहे हैं उस पर भी मीडिया लगातार निशाना साधता रहा। यानी कि प्रचार तंत्र पिछले आठ सालों में तमाम आंदोलनों और यात्राओं के खिलाफ रहा है। एक जमाने में जब हड़ताल हुआ करती थी, आंदोलन हुआ करती थी, तो वो मीडिया की पहली हेडलाइन होती थी। अब न सिर्फ उसे कहीं पर कोने में दफन कर दिया गया है, बल्कि उसे बदनाम करने की कोई कसर नहीं छोड़ी जाती। यह फर्क आया है और यह चुनौती है राहुल गांधी की। Abhisar sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।